StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
मिड 2000 के आसपास आई हुई एक सलमान खान की मूवी जिसका नाम था गॉड तुस्सी ग्रेट हो। यहाँ पे आपको साइड में दिख रहा है। बहुत सारे लोग में आ, आप में से बहुत सारे लोग ने मूवी को हो सकता है देखा हो, बहुत सारे लोग ने मूवी को नहीं भी देखा हो। इरिस्पेक्टिव ऑफ that fact, इस मूवी में जो प्रोटैगनिस्ट या लीड रोल प्ले कर रहे होते हैं सलमान खान, उनका जो कैरेक्टर होता है इस हिसाब से डायरेक्ट किया गया है, इस हिसाब से स्टोरी लिखी गई है कि वो पूरी तरीके से फ्रस्ट्रेटेड इंडिविजुअल है जो अपनी हर तरह की जो भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जो भी उसको फेलियर्स हो रही है, उसके पीछे वो उसको लगता है कि ये भगवान का हाथ है। जहाँ भी उसको अनसक्सेसफुल एक इंस्टेंस कुछ भी होता है उसकी लाइफ में, अकरेंस होती है ऐसी, तो उसके पीछे वो ब्लेम करता है भगवान को। आप में से भी हो सकता है बहुत सारे लोग इसी तरह की किसी प्रॉब्लम के साथ एसोसिएटेड हो, आप कोई मॉक टेस्ट दे रहे हो, कोई टेस्ट सीरीज दे रहे हो और उसमें हो सकता है उतने मार्क्स आप जितने एक्सपेक्ट कर रहे हो उतने मार्क्स आपको ना आ रहे हो, है ना। कई बार आपको देखने को मिलता है कि आपने कोई टॉपिक को प्रिपेयर कर लिया और उसके बाद जब आप उसको एक तरीके से वापस लिखने जाते हो, अटेम्प्ट करते हो, तो आप रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हो उस रिटेंशन लेवल के साथ जो कि आप एक्सपेक्ट कर रहे होते हो पढ़ते समय कि हाँ अब तो ये मुझे बिल्कुल समझ में आ गया। तो इस तरह की कई सारी चीज़ें होती रहती हैं। मूवी की बात करें तो मूवी में आपको देखने को मिलता है एक ऐसा इंस्टेंस है जहाँ पे एक सॉन्ग है, सॉन्ग का सीक्वेंस है और सॉन्ग में Salman Khan as a human के रिप्रेजेंटेटिव होकर भगवान के साथ एक डुअल चल रही है, एक तरीके से बहस चल रही है गाने के फॉर्म में। इंटरेस्टिंगली उसमें सलमान खान कहते हैं ह्यूमन को रिप्रेजेंट करते हुए कि हमने, मैंने, मैंने लैपटॉप बनाया, मैंने एरोप्लेन बनाई, मैंने कार्स बनाई, मैंने कंप्यूटर बनाए, इतनी सारी चीज़ें मैंने बनाई है। ह्यूमंस के एक तरीके से अचीवमेंट्स को वो वहाँ पे सिग्निफाई कर रहे होते हैं। तो गॉड एक तरीके से आप देखते हो रिवर्ट बैक करके उनको रिफ्यूट करते हुए कहते हैं कि ये जो तू मैं मैं कर रहा है कि मैंने ये बनाया, मैंने वो बनाया, मैं मैं कर रहा है, तूने ये सोचा है कि तुझको किसने बनाया। ये जो क्वेश्चन है it is very central to the human antiquity. हर इंसान हर एक एरा में यही क्वेश्चन पूछते आया है कि who who has made the humans, हम लोग किस तरीके से जो हमारी एग्जिस्टेंस है वो आज इस तरीके से कैसे इवॉल्व होकर आई है। तो नमस्कार, मैं उत्कर्ष सिंह, एंथ्रोपोलॉजी के इस लेक्चर में, इस नए वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं who created us the humans. इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपको ज़्यादा आप उसमें भ्रमित ना हो, बहुत सारे रिसर्चेज हुई हैं, आप देख लो टाइम इमेमोरियल से पिछले 100, 200, 250 सालों में कई सारी रिसर्चेज हुई। आप हिग्स बोसोन की बात करो, पार्टिकुलर थ्योरी की बात करो, मैटर मैनिपुलेशन थ्योरी की बात करो, कई सारे लोगों ने अटेम्प्ट किया है supernatural being, supernatural entity, supernatural power को जानने के पीछे हम जो एग्जिस्टेंस हमारी है, हमारा जो इवोल्यूशन का कोर्स हुआ है उसके पीछे कौन सी ड्राइविंग फोर्स है, सबने जानने की कोशिश की, लेकिन आज तक किसी को कंक्रीट एक आंसर आप कह सकते हो कि नहीं देखने को मिलता, किसी को नहीं पता चला कि कौन है इन सबके पीछे। तो ऑफकोर्स उन लोगों को इतनी सारी रिसर्चेस के बाद नहीं पता चला, हमको भी उसी तरीके से हमें भी इस चीज़ के बारे में नहीं पता है। लेकिन अगर आप इसको मोर सिंपलिस्टिक फॉर्म में देखना चाहो, हमारे एंथ्रोपोलॉजिकल लेंस से या एंथ्रोपोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट में अगर इसकी आप बात करो, तो एंथ्रोपोलॉजी क्या करती है?
एंथ्रोपोलॉजी का जो सोल डोमेन है वो एक तरीके से ह्यूमन इवोल्यूशन को देखना चाह रहा है, ठीक है। प्राइमेटोलॉजी में हम जा रहे होते हैं, देखते हैं कि अलग अलग कौन से ग्रुप जो हैं आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स में हमको जो फॉसिल मिल रहे हैं उसको एक तरीके से हम असेंबल करके एक जिक्सॉ पजल की तरह सारे के सारे फॉसिल्स फैले हुए हैं दुनिया भर में। हमको टाइम बाय टाइम जब भी वो मिलता रहता है तो हम उसको एक तरीके से असेंबल करते हैं और अपनी नॉलेज को और भी ज़्यादा एक्सपेंड करते हैं। जो होराइजन है पूरा उसको और ज़्यादा हम एक्सपेंड करते हैं ताकि हम कंक्रीट एविडेंस के बेस पे इन सारी बातों को जान सके, इन सारी बातों को कह सके कि इसके पीछे हम यहाँ पे आए, हम इवॉल्व हुए, हम कहाँ से आए, ऐसे क्वेश्चंस को एड्रेस कर सके। तो आज तो हमें ये नहीं पता कि who created humans, पर फ्यूचर में शायद हम इस बात का जवाब दे सके, लेकिन how we were created, how we evolved, इसका एड्रेस पेलियोन्टोलॉजी या फिर आप कह सकते हो बायोलॉजिकल साइंसेज या anthropology in general, physical anthropology के जो डोमेन है वो इस चीज़ को एक ल्यूसिड वे में, इलस्ट्रेटिव वे में आपको बता सकता है through various archaeological findings, various fossil palaeontological findings. तो यहाँ पे आगे बढ़ते हुए देखते हैं, यहाँ पे आप होमोसेपियंस की बात करते हो, हम और हमारी जो स्पीशीज है, हमारी एक्चुअली जो ट्राइब है, आप क्लासिफिकेशन पढ़ते हो, टैक्सोनॉमी को पढ़ते हो तो उसमें अलग अलग ग्रुप्स हैं, है ना। क्लास की बात आती है, है ना, किंगडम लेवल से शुरू होता है, उसके बाद आपको लगता है किंगडम, फाइलम, क्लास है, उसके बाद आपका ऑर्डर आ जाता है। ऑर्डर प्राइमेटा है जहां से एंथ्रोपोलॉजी में एटलीस्ट सारी बातें शुरू होती है। आप जब लाइफ साइंसेज में इस चीज़ को देख रहे हो तो लाइफ साइंसेज में तो इवन आपको क्लासेस के बारे में पढ़ाया जाएगा, अलग अलग कौन से ग्रुप्स हैं, है ना। सिर्फ आपको मैमल्स के बारे में नहीं पढ़ाया जाएगा, एप्स, रेप्टाइल्स और बाकी जितने भी आपको हैं, फिशेस के बारे में आप पढ़ रहे हो, आप एम्फीबियंस के बारे में पढ़ रहे हो, डिटेल वे में आप सबके बारे में पढ़ते हैं, तो सबके डिस्टिंक्टिव फीचर और किस तरीके से कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, कौन सी चीज़, कौन से फीचर्स हैं जो एक ग्रुप को कैरेक्टराइज कर रहे हैं। पर जब हम यहाँ पे आते हैं तो हमारा सबसे पहले लेक्चर में आपको कहा था एंथ्रोपोलॉजी में एंथ्रोपोस जो एक तरीके से की वर्ड है जिससे पूरा का पूरा डिसिप्लिन एसोसिएटेड है, उसका मतलब है ह्यूमन। तो हम किसी भी चीज़ को बाकी सारे एलिमेंट्स को हटा के हम देखते हैं कि वो ह्यूमन से किस तरीके से कंसर्न्ड है। ह्यूमन से कैसे कंसर्न्ड है, तो ह्यूमन किस ऑर्डर का पार्ट है, प्राइमेटा का, तो उस ऑर्डर को हम डिस्टिंक्टिव वे में पढ़ रहे होते हैं, डिटेल्ड वे में डिस्कस कर रहे होते हैं। और वहां पे भी जब हम ए, उसके अंदर भी क्लासिफिकेशन करते करते आप देखते हो कि आप वहां पे गए, फिर फैमिली में आते हो, आप सब फैमिली में आते हो, सब फैमिली से नीचे super family, family, sub family, infra order, कई सारे जगहों से आप गुजर के जब फाइनली आप आते हो जीनस और स्पीशीज के ऊपर या फिर सब स्पीशीज के ऊपर, तब आपको होमोसेपियंस का categorisation homo as a genus and species आपको देखने को मिलती है एज अ Sapiens यहाँ पे। लेकिन यहाँ तक आने का हमारा कोर्स क्या है, हम यहाँ पे आए कैसे, तो वो आपको यहाँ पे बात डिस्कस की जाएगी कि हमारा जो एग्जिस्टेंस है वो इस तरीके से डायरेक्टली हम यहाँ पे नहीं आ गए। जो थ्योरीज हैं, अलग अलग थ्योरीज हैं ह्यूमन माइग्रेशन की, तो इसमें से जो मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है वो है out of Africa theory, out of Africa model जो है।
इसको बताते हुए मैं आपको बता दूं, इसके साथ साथ भी कई सारी थ्योरीज हैं, है ना। एक थ्योरीज है जो आज के टर्म में बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट की जा रही थी, मल्टी रीजनल थ्योरी जो है कि अलग अलग रीजन में throughout the course of evolution human beings या ह्यूमन की जो पॉपुलेशन है वो इवॉल्व होती आई है। लेकिन ओरिजिन का पॉइंट आप कह सकते हो या फिर जंक्चर कह सकते हो, मोस्ट ऑफ द जितनी भी थ्योरीज है वो मानती है अफ्रीका को, खासकर जो ईस्ट अफ्रीका है। ईस्ट अफ्रीका और साउथ अफ्रीका के बीच में भी एक तरीके से बैटल चल रही होती है, दोनों के बीच में आप कह सकते हो। ओल्डुवाई जॉर्ज करके एक एरिया है ईस्ट अफ्रीका में आपका, है ना, तंजानिया वाले जो रीजन है आप देखते हो, वहां पे आपको ओल्डुवाई जॉर्ज और साउथ में जाओगे आप तो वहां पे भी आपको साउथ अफ्रीका में भी आपको कई सारे ऐसे रीजन्स मिलेंगे, कैसी कई सारी ऐसी साइट्स मिलेंगी जिसके बेसिस पे जहाँ पे इतनी सारी आर्कियोलॉजिकल और पेलेंटोलॉजिकल डिस्कवरीज हुई, इतने सारे फॉसिल्स मिले कि इन दोनों के बीच जंग रहती है कि किसको आप कह सकते हो क्रेडल ऑफ मैनकाइंड या फिर क्रेडल ऑफ ह्यूमैनिटी। तो इसीलिए अलग अलग जो साइंटिस्ट हैं, अलग अलग लोग हैं, अलग अलग टर्म्स को इन दोनों जगहों के साथ ईस्ट अफ्रीका और साउथ अफ्रीका के साथ एसोसिएट कर देते हैं। इसलिए इसको कहा जाता है क्रेडल ऑफ ह्यूमन काइंड या मैनकाइंड, क्योंकि आपको जो earliest evidences of homo as a genus या फिर होमो से भी पहले जो आपको ग्रुप्स मिलते हैं, Australopithecus की बात कर लो आप, आर्डिपिथिकस की बात कर लो, केनियनथ्रोपस की बात कर लो, और भी कई सारे जितने भी ग्रुप्स आपको देखने को मिलेंगे, प्रोकॉन्सल का जो ग्रुप हो गया, वो सब आपको अफ्रीका में देखने को मिल रहा है। तो एंटिक्विटी वाइज किसी भी जगह पे इतना ज़्यादा पुराना हमको देखने को एविडेंसेस फॉसिल की रिकॉर्ड्स में देखने को नहीं मिलते हैं, इसलिए इन जगहों को हम क्रेडल या ऑफ ह्यूमन काइंड या फिर मैनकाइंड भी कहते हैं। तो यहाँ से जब एक तरीके से आप इवोल्यूशन देखते हो तो सबसे पहले आप यहाँ पे दो मॉडल्स में बटा हुआ है, एक एरिडिटी हाइपोथेसिस है, एक आपकी सवाना हाइपोथेसिस है। मोर और लेस इनके बीच में भी कई सारी सिमिलैरिटीज हैं। एरिडिटी हाइपोथेसिस इस बेसिस पे ह्यूमन का इवोल्यूशन को समझाती है कि जो एरिड एरियाज हैं दे वर वेरी सूटेबल, वहां पे ह्यूमन का जो सर्वाइवल या फिर होमोसेपियंस का जो इवोल्यूशन है वो बहुत ज़्यादा एक तरीके से आ, आसान हो जाता था, इसलिए एरिडिटी होने की वजह से उस रीजन में आ, आप कह सकते हो कि ह्यूमंस इवॉल्व, है ना, ह्यूमन की इवोल्यूशन की प्रोसेस को उसने सपोर्ट दिया, ये कहती है ये बात, ये चीज़ दिखाती है। आप सबसे पुराने समय पे देखोगे तो होमोसेपियंस आज हम जिस तरीके के हैं उस समय नहीं, हमारे एंसेस्टर्स आपने अक्सर सुना होगा इरेक्ट पोस्चर भी नहीं था, दे वर क्वाड्रापेड्स। क्वाड्रापेड्स का क्या मतलब है, यानी कि चार पांव पे चलते थे, ठीक है ना। हमको क्या कहा जाता है ह्यूमन बींग्स को, हम लोग बाइपेडलिज्म करते हैं, तो वी आर बाइपेड्स। वहां पे आप क्वाड्रापेड्स की बात देख रहे होते हो। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज कही जाती है कि देवर फ्रूगीवोरस, है ना, तो अब वो फ्रूट्स को खाते थे। हम लोग जैसे हम लोग जैसे आ, हमारी जो डाइट है वो मोर और लेस ओमनीवोरस डाइट है। थ्रू आउट आप देखते हो ह्यूमन पॉपुलेशन को अलग अलग जगहों पे, तो ओमनीवोरस होती है। हम वेजिटेरियन डाइट को भी प्रेफर करते हैं और हम नॉन वेजिटेरियन की डाइट करते हैं, लेकिन हमारे अर्लीस्ट एंसेस्टर्स जो एक ब्रेक इवन पॉइंट था, ब्रेक थ्रू पॉइंट था जहाँ पे वो फ्रूट्स को रहते थे और उनकी जो ड्वेलिंग्स थी, हम टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म से यहाँ पे भी वो डिफर करते हैं, हम टेरेस्ट्रियल हैं वो आर्बोरियल होते थे।
इसके ऊपर दो हाइपोथेसिस भी हैं, आर्बोरियल हाइपोथेसिस है और एक तरीके से विजुअल प्रीडेशन की हाइपोथेसिस है। जब हम जाएंगे प्राइमेटोलॉजी में, लाइव सेशंस में इसको डिस्कस कर रहे होंगे बेसिक से, तो हम इस चीज़ को भी अच्छे से इस पर डील कर रहे होंगे। पर आज हमारा क्वेश्चन है हमारा इवोल्यूशन या फिर ओरिजिन, या फिर हम कैसे यहाँ पे पहुंचे जहाँ पे हम आज की डेट में हैं। तो आप देखते हो कि आर्बोरियल इन नेचर हुआ करते थे, टेरेस्ट्रियल नहीं थे। पेड़ों के ऊपर आप जैसे बंदरों को देख सकते हो, आप आ, आ, जिस तरीके से आज उनका आर्बोरियल नेचर होता है, ऑफकोर्स वो टेरेस्ट्रियल मोड को भी एक तरीके से अडेप्ट कर चुके हैं, ज़मीन पे भी आते हैं, लेकिन most of the locomotory pattern अगर आप उसको इनका स्टडी करते हो तो that's around swinging around the branches आप देख सकते हो। तो उसी तरीके से हमारे अर्लीस्ट जो एंसेस्टर थे उनका भी आपको लोकोमोशन पैटर्न सेम देखने को मिलता है। Most of their time was spent on the branches on the trees, on the branches of the trees. वहां पे उनको उनका सारा का सारा जितना भी डाइट है वो भी मिल जा रहा है, खाना वहीं से मिल रहा है, ठीक है। हम बात कर रहे हैं कि वो फ्रूट खाते थे तो फ्रूट उनको किस तरीके से मिलेगा, तो इसलिए ज़मीन पे आना बहुत कम होता था। और ज़मीन पे आना इसलिए भी आ, उनके लिए नागवारा था या फिर वो नहीं आते थे, उसको प्रेफर नहीं करते थे, क्योंकि जो उनके प्रीडेटिंग प्रीडेटर स्पीसीज थी जो उनको हंट या फिर खा सकती थी, मार सकती थी, वो सारी की सारी आपको देखने को मिलता है कि ज़मीन पे हुआ करती थी। इसलिए उससे बचने के तौर पे भी आप आज भी देखते हो, कई सारी डॉक्यूमेंट्रीज देखते हो तो उसमें आप देखते हो टाइगर है बहुत दूर तक वो लीप करके एक तरीके से किसी बंदर को या फिर किसी और आ, आप बात करते हो इसी ग्रुप के आ, किसी उसको एनिमल को दौड़ा रहा है, चेस कर रहा है और फाइनली वो एनिमल जो है वो ट्री के ऊपर क्लाइंब कर जा रहा है। आपको टाइगर भी देखते हुए मिलेगा कि वो स्पीड के थ्रू बहुत तेजी से जा रहा है और कुछ फीट तक वो भी क्लाइंब करता है, लेकिन इवेंचुअली जो मंकी रह गया जो भी है आर्बोरियल एडेप्टेशन है उसका, इसलिए वो पूरी तरीके से ऊपर चला जाएगा, एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच पे बच जाएगा। और टाइगर जो है वो उस तरीके के फीचर्स नहीं है उसके पास, उस तरीके का आपको कह सकते हो इकोलॉजिकल एडेप्टेशन नहीं है, इसलिए वो नहीं जा पाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही होती हैं कि हमारे जो एंसेस्टर्स हैं वो पहला क्या आर्बोरियल है, है ना, आ, आपको पेड़ों पे देखने को मिल रहे हैं। उनके डेंटिशन पैटर्न अलग है। डेंटिशन पैटर्न क्यों अलग है? क्योंकि ऑफकोर्स उनकी डाइट अलग है। हमने बात किया कि वो फ्रूट्स को खा रहे हैं और हम लोग ह्यूमन बींग्स क्या है, हमारी ओमनीवोरस डाइट पैटर्न, इसलिए आपको कैनाइंस भी देखने को मिलता है, वेल डेवलप्ड कैनाइंस भी हैं। मोर और लेस इसका डेवलपमेंट जो होता है वो लोगों के हिसाब से होता है कि कौन ज़्यादा मीट ईटिंग पॉपुलेशन आपको जहाँ देखने को मिलती है वहाँ पे कैनाइंस जो है ज़्यादा आपको शार्प देखने मिलेंगे, ज़्यादा आपको वेल डेवलप देखने को मिलेंगे। ये सारी चीज़ें होती हैं। दूसरा हमने यहाँ पे बात की क्वाड्रपेड्स होते थे, उनका जो पैटर्न होता था वो चार पाँव पे चलने का होता था, या फिर चार पाँव पे भी नहीं, आप आर्बोरियल इन नेचर की बात करते हो तो उनका आर्म स्विंगिंग का पैटर्न होता था, लीपिंग का पैटर्न होता था, इस तरीके की चीज़ होती थी जहाँ पे वो क्या करते थे, पेड़ों की आप ब्रांचेस पे चल रहे हैं, उसके बाद जब उनको जंप करना हो तो जंप करके दोनों हाथों से स्विंग करके दूसरी ब्रांच को पकड़ लेंगे, दूसरे ट्री की ब्रांच को पकड़ लेंगे, इस तरीके से उनका लोकोमोटरी पैटर्न होता था। नेक्स्ट बाइपेडलिज्म हमारे में है, दो पैरों पर चलने का, उनके में नहीं होता था। तो ये सारे चेंजेस आपको देखने को मिले हैं कि हमारी पॉपुलेशन में, होमोसेपियंस की पॉपुलेशन में आने को देखने को मिले हैं जो हमारे एंसेस्ट्रल स्टॉक में नहीं था। आप यहाँ पे बात कर रहे हो कि ये जो ह्यूमंस का इवोल्यूशन है मोर और लेस इसको कहा जाता है 0.2 माया के आसपास या 0.3 माया के आसपास। मैक्सिमम इसको स्ट्रेच किया जाता है 0.3 सिक्स माया के आसपास, यानी three lakh sixty thousand year के आसपास हम as a Homo sapiens diverse group की तरह देखने को आपको मिलने लगा। और हमारी जो स्पीच की आप कह सकते हो कैपेसिटी है वो अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी के वाई है, यानी कि थाउजेंड ईयर्स के आसपास डेवलप करने को देखने को मिलती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर था, सिग्निफिकेंट स्टेप था, लैंग्वेज का एक्विजिशन, बोलने की पावर आना। और इसने भी हमारे एक तरीके से आप कह सकते हो सोशल ग्रुप या सोशल कोहेजन का जो फिनोमेना है, सोशल बिहेवियर हमारा, उसको स्ट्रेंथन किया है, जो आपको प्रिमिटिव ग्रुप्स में देखने को नहीं मिलता है। तो इसलिए ये भी हमारा एक तरीके से एडेप्टेबल टूल है जो हमको होमोसेपियंस को as a species more successful बनाता है as compare to any other species in the past. तो आपने देखा किस तरीके से ह्यूमन इवॉल्व हुए, ग्रेजुअली कई सारे चेंजेस आ रहे हैं, है ना, over a period of time. Erect posture है तो आपको देखने को मिल रहा है कई सारे पैरों के बीच में आपको आर्चेस देखने को मिलेंगे, फुट में आर्चेस आपको देखने को मिलेंगे। आप देखते हो सीधा ऐसे फुट नहीं होता है यूजुअली, डिप्रेशन आपको देखने को मिलता है, वो क्या है, डोर्सोप्लांटर और मेडिसलेटरल आर्चेस आपको देखने को मिलती है। कई सारी आपकी ग्लूटियस मैक्सिमस, ग्लूटस मीडियस, कई कई सारी आपकी ग्लूट्स की जो मसल है वो आपको देखने को मिलती है, है ना। गैस्ट्रोनीमस की जो मसल आपको देखने को मिलती है। ऐसे कई सारे फीचर हैं जो हमारे इरेक्ट पोस्चर को एक तरीके से सप्लीमेंट या कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से हम बाइपेडलिज्म कर सकते हैं। वैसे ही हमारे एक तरीके से इरेक्ट पोस्चर के कारण आप देखते हो, इरेक्ट पोस्चर के साथ साथ एक और जो कॉम्प्लीमेंट्री फीचर है जो बहुत ज़्यादा हमें हेल्प किया है वो क्या है, इनलार्जमेंट ऑफ द ब्रेन, है ना। फोरामेन मैग्नम सामने आ गया, इंटीरियर प्लेस हो गया और हमको ब्रेन का एनलार्जमेंट देखने को मिलता है। मॉडर्न स्पीशीज में आप बात करते हो तो अराउंड 1400 सीसी के आसपास की आपको ब्रेन की क्रेनियल कैपेसिटी देखने को मिलती है, जबकि अर्लीस्ट हमारे एंसेस्टर्स की बात करो तो आप, तो वो जैसे मंकीज के आसपास का जो है, क्योंकि हमारे एंसेस्टर्स के फीचर बहुत ज़्यादा उनके साथ मैच कर रहे होते थे, तो 250 टू 350 के आसपास सीसी के आसपास जो आपको देखने को मिलता है, क्यूबिक सेंटीमीटर्स के आसपास उनकी क्रेनियल कैपेसिटी आपको देखने को मिल रही है। तो कई सारे चेंज हुए over a period of time जिससे हम आज जो हैं वो हैं। और इससे एक और आंसर आता है, अभी शायद नेक्स्ट में हम उसकी बात कर रहे होंगे। हमने यहाँ पे एरिडिटी हाइपोथेसिस देखी, सवाना की जो हाइपोथेसिस है उसको डिस्कस करने से पहले उसके साथ आप जोड़ के देख सकते हो कि स्लाइड में जो पहला क्वेश्चन था, हमने कहा कि who created humans, इसका हमारे पास कोई एक डेफिनेट आंसर नहीं है, पर अगर हम चाहें तो आ, इसको पेलेंटोलॉजी से या फिर हमारी अर्थ की जो पूरी की पूरी लाइफ साइंस है उसके साथ एसोसिएट करके हम इस आंसर को दे सकते हैं कि नेचर, जब भी आप बात करते हो हु क्रिएटेड या गॉड का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो एक तीन फिनोमेना के आसपास घूम रहा होता है, supernatural entity, supernatural being या फिर सुपर नेचुरल पावर। तो ऑफकोर्स हमें एंटिटी और बीइंग के बारे में तो नहीं पता, पर पावर हम कह सकते हैं कि वो नेचर रही होगी, है ना। नेचर से मतलब हमारा इमीडिएट हमारा इन्वायरमेंट, हमारा इकोसिस्टम, हमारा इकोलॉजी जो है उसको हम एज ए नेचर दे सकते हैं, और नेचर में अलग अलग चेंजेस आते हैं over a period of time. और ये चेंजेस क्या है, एक तरीके से डायरेक्शनल इन्फ्लुएंस रखते हैं ह्यूमन की पॉपुलेशन के ऊपर, ह्यूमन की स्पीशीज के ऊपर।
उन डायरेक्शनल चेंज के हिसाब से आज बहुत वार्म और ह्यूमिड क्लाइमेट है, कल अचानक से आप देख रहे हो प्लीस्टोसीन का जो समय है ना, उससे पहले आइस एज आ रही है, कभी आइस एज का फिनोमेना देखते हो, कभी आप देखते हो बहुत ही हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट है, कभी आप देखते हो एक्सटेंसिव रेनफॉल हो रही है। अलग अलग समय पे एक्सट्रीम्स दिखाती है और उससे बहुत सारे मास एक्सटिंक्शन होते हैं। मास एक्सटिंक्शन के समय पे कई सारी स्पीशीज जो सूटेबल हो जाती हैं, जिनका एडेप्टेशन एक तरीके से आप कह सकते हो सबसे ज़्यादा सूटेड अप होता है, बहुत ज़्यादा फिटनेस उनको प्रोवाइड करता है, वो बच जाती हैं ऐसे मास एक्सटिंक्शन में, और फिर वो आगे कंटिन्यू करती हैं एक अलग से as a parental population act करती है, as a founder population act कर रही होती है, और दूसरा आपको देखने को मिलता है कि कंटिन्यूएशन ऑफ लाइफ पूरी तरीके से चल रहा होता है। तो इस तरीके के जो कोर्सेज ऑफ इवोल्यूशन में अलग अलग चीज़ें हुई हैं वो हमें एक तरीके से सपोर्ट कर रही है, हमारी एग्जिस्टेंस को सपोर्ट कर रही होती है। आप यहाँ पे सवाना हाइपोथेसिस की बात करते हो तो ये भी नेचर का ही एक तरीके से आप कह सकते हो, nature as a supernatural power यहाँ पे एक्ट की। आई टेल यू हाउ, यहाँ पे सवाना का जो एक तरीके से आप देखते हो अफ्रीका का जो पूरा लैंड हुआ करता था, बहुत ज़्यादा ट्री कवर, बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट कवर हुआ करता था, ठीक है। वहां पे हमारे अर्लीस्ट एंसेस्टर प्रोकॉन्सल्स जिनको आप, आप कहते हो, नेक्स्ट स्लाइड पे उसकी फोटो भी आपको देखने को मिलेगी, प्रोकॉन्सल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। प्रोकॉन्सल्स की पॉपुलेशन जो होती है वो आपको आर्बोरियल इन नेचर, ट्री के ऊपर चल रहे हैं, फॉरेस्ट कवर बहुत ज़्यादा है, पर ग्रेजुअली चीज़ें चेंज होती हैं, नेचर अपनी पावर दिखाने लगती है और इसके कारण एक शिफ्ट आता है और वो पूरा का पूरा ग्रासलैंड आपको देखने को मिलता है, वहां पे सवाना की तरह फैल जाता है। फॉरेस्ट कवर कम हो गया है ना, वो पूरा ग्रासलैंड वहां पे कन्वर्ट होता जा रहा है, सवाना का फॉर्मेशन हो रहा है वहां पे। इस वजह से क्या हो रहा है कि आप फोर्स्ड अप हो, क्योंकि आपके ट्रीज तो बचे ही नहीं, तो आप स्विंग अप किस पे करोगे, आपका लोकोमोशन कैसे होगा? तो जमीन पे आने के लिए उनको फोर्स होना पड़ा और gradually over a period of time इस चीज से कहते हैं साइंटिस्ट या पेलेंटोलॉजिस्ट या बाकी नेचुरल साइंटिस्ट कि इसी आप कह सकते हो इसी डायरेक्शनल शिफ्ट के कारण जो नेचर का शिफ्ट है उस वजह से आपका बाइपेडलिज्म यानी दो पैरों पर चलने वाली जो काबिलियत है, दो पैरों पर चलने की जो टेंडेंसी है, वो चीज आपकी यहाँ से डेवलप होती है। आप देख सकते हो अर्ली ट्री ड्वेलिंग होमिनिड्स जो थे आपके, cause them to adapt living, जो चेंजेस हुए उसके कारण वो ग्राउंड पे वॉक करने लगे, अपराइट वॉक करने लगे, लेकिन उनकी वॉकिंग का पैटर्न हमारी तरह नहीं हुआ करता था, जिस तरीके से हम चल रहे होते हैं वो उससे बिल्कुल भी डिफरेंट हुआ करता था। आप यहाँ पे बात करते हो कि एक स्लाइड आप देखोगे, इससे आपको पता चल जाएगा ये जो प्रो कॉन्सल की पॉपुलेशन जो मैं बता रहा हूँ सबसे ज्यादा आर्बोरियल है, आपके एंसेस्ट्रल स्टॉक देखते हो, इसको एंसेस्टर मान, माना जाता है। ये ट्रीज पे ड्वेल किया करते थे, ट्री ड्वेलिंग होती थी, आर्म स्विंगिंग तरह का पैटर्न होता था। ग्रेजुअली आप देखते हो फर्स्ट एक तरीके से अपराइट पोस्चर में आपको जहां देखने को मिलता है, इसका नाम है, इसको कहा जाता है आर्डिपिथिकस रेमिडस। ये हमारे एंसेस्ट्रल लाइन में पहला इंडिविजुअल है जो अपराइट खड़ा हो सकता था, है ना। और ये किस वजह से आपको देखने को मिला, ये इधर से इवॉल्व हो रहे हैं फ्रॉम प्रो कॉन्सल पॉपुलेशन, जो कि जिनको पेड़ों से उतरना पड़ा over a period of time, क्योंकि फॉरेस्ट का जो कवर है, ट्रीज का जो कवर है वो पूरी तरीके से कम होता जा रहा था। इस तरीके के फीचर, इस तरीके की चीजों के कारण आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे एक लोकोमोटरी शिफ्ट आया। इस लोकोमोटरी शिफ्ट के बाद आप देखते हो दूसरा लोकोमोटरी शिफ्ट आएगा, यहाँ पे Australopithecus आ जाएंगे। Australopithecus का आपने सबने नाम सुना होगा। ये हमारे साथ इनकी कई सारी फेशियल रिजेम्बलेंस देखने को मिलती है। एनलार्जमेंट ऑफ ब्रेन इस जगह पे आपको देखने को मिलता है, है ना, ब्रेन का साइज एनलार्ज हुआ जिसकी वजह से कई सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी in the course of evolution. Brain का साइज जब इंक्रीज हो गया उसके बाद आप देख रहे हो आप पहला जीनस ऑफ होमो, आपको सक्सेसफुल जीनस ऑफ होमो यहां पे देखने को मिलता है, that is Homo habilis. Homo habilis जब आता है इसको हैंडीमैन भी कहते हैं। इस समय शिफ्ट क्या हुआ, क्योंकि उनको बहुत सारा डर था, है ना, वो जमीन पे तो आ गए थे लेकिन हमने बात की थी कि कई सारी प्रिडेटर स्पीशीज भी वहां पे घूम रही होती थी, उससे बचने के लिए आपको देखना पड़, देखते हो यहाँ पे कि होमो हैबिलिस की जो पॉपुलेशन है वो आती है और एक तरीके से टूल मैन्युफैक्चर का काम शुरू होता है, जिससे वो अपने आप को प्रिवेंट भी करते हैं और भी कई सारी चीज़ों को जैसे फायर कंट्रोल करना और अलग अलग इंस्ट्रूमेंट, अलग अलग वेपन को बनाना, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। होमो इरेक्टस जब आता है तो आपको कंप्लीट इरेक्ट पोस्चर, जैसे हम लोग जिस तरीके से चलते हैं उससे बिल्कुल सिमिलर मोड ऑफ आपको वॉकिंग देखने को यहाँ पे मिल जाती है। और टूल जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा लीदल होने लगते हैं, जिससे वो बहुत ज़्यादा खतरनाक और बड़े जानवरों को भी हंट डाउन कर सक पा रहे थे। नेक्स्ट आप बात करते हो तो कोर्स यहाँ पे ब्रेन साइज हमारे बिल्कुल आसपास आ गई, कुछ केसेस में हमसे भी ज्यादा जो प्रेजेंट हमारी साइज है वो आपको देखने को मिलती है। वो केस है किसका, निएंडरथल का पॉपुलेशन का, निएंडरथल्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। ये हमारे पास आता है बहुत ही अर्लियर स्टेज पे आप कहते हो। फाइनली इसके बाद अब जो हमने बात किया अराउंड 0.2 माया टू 0.36 माया होमोसेपियंस, यहाँ पे मैंने सोचा कि सबसे सूटेबल होगा अपनी फोटो खुद की लगा दो आप, तो आप बात कर सकते हो कि होमोसेपियंस की पॉपुलेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। इस तरीके से आपका इवोल्यूशनरी कोर्स चल रहा होता है। जब हम लाइव बैचेस में डील करेंगे तो इसी चीज़ को एक बहुत ही ज़्यादा प्रोफाउंड, बहुत इंटेंस वे में एक एक स्टेप्स पे अलग अलग लोगों में कौन कौन सी चेंजेस आई, होमो हैबिलिस की पॉपुलेशन किस तरीके से वेल एडेप्टेड थी, नेक्स्ट पॉपुलेशन किस तरीके से एडेप्टेड थी, सबका एडेप्टेशन, क्या क्या प्रॉब्लम्स उन्होंने फेस की और किस तरीके से पूरा का पूरा ये जो इवोल्यूशन का कॉन्सेप्ट है, इवोल्यूशन का जो कोर्स है वो किस तरीके से चला, ये सारी बातें होंगी लाइव कोर्सेज में जब हम इसको डिटेल में प्राइमेटोलॉजी के अंदर में, फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी के अंदर में डील कर रहे होंगे। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।